नमस्ते मित्रों, आप सभी का UPSC IAS exam यानी कि तपस्वी ias में बहुत स्वागत है। आज का हमारा जो वीडियो लेक्चर है उसका टॉपिक है यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल और यूएनएससी के जो रिफॉर्म्स है उसके बारे में थोड़ी चर्चा करना। जो वीटो पावर है उसके बारे में भी थोड़ी जो चर्चा है वो क्योंकि आपने हाल ही जो समय है उसमें देखा होगा कि भारत है वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो परमानेंट मेंबरशिप है वो काफ़ी सालों से उनकी मांग कर रहा है। साथ ही साथ काफ़ी ऐसे जो देश है, काफ़ी ऐसे जो देशों के जो ब्लॉक्स है वो भी ऐसी मांग कर रहे हैं। जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है उसका रिफॉर्म्स है, उसको उसका रिफॉर्म्स होना चाहिए। उसमें काफ़ी जो मेंबरशिप है उसमें भी काफ़ी बढ़ोतरी है, क्योंकि इन सब देशों का मानना है कि यूएनएससी में जो परमानेंट मेंबरशिप दी गई है वो रीजनल वाइज अच्छी तरीके से नहीं दी गई है, उसमें भी काफ़ी भेदभाव है वो किया गया है। तो उसके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा है हम इस वीडियो लेक्चर में करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है वो क्या है, उसके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा है वो करने वाले हैं। जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है वो जो सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन्स है यूनाइटेड नेशंस के, उसमें सबसे अहम ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, क्योंकि इसमें जो मेंबर्स है परमानेंट मेंबर्स, उनको काफ़ी सारी जो शक्तियाँ है वो दी रखी है। साथ ही साथ ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है उसी को भी मिलिट्री का इस्तेमाल करने की भी इजाज़त है वो यूएन चार्टर से दी गई है। तो इसलिए भी ये यूएनएससी है वो यूनाइटेड नेशन का सबसे ताकतवर ऑर्गन है उसके रूप में जाना जाता है। वही जो आईसीजे के जो जजेस का चुनाव होता है उसमें भी ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और उसके जो परमानेंट मेंबर है उसकी काफ़ी अहम भूमिका है वो होती है। तो इसलिए भी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वही उसके जो ऑब्जेक्टिव है उसकी बात करें तो सिक्योरिटी काउंसिल का ऑब्जेक्टिव क्या है, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, the maintenance of international peace and security. यानी कि यूएनएससी का जो मेन गोल है, मेन एम है, एम्बिशन है वो क्या कि जो विश्व है उसमें जो सिक्योरिटी है और इंटरनेशनल पीस है वो बनी रहे। कोई भी ऐसा देश है वहाँ पर जो स्टेबिलिटी की जो कंडीशन आए वहाँ पर जो यूएन है वो अपना इंटरवेंशन करता है। और साथ ही साथ देखें तो कोई जो सिविल वॉर जैसी भी परिस्थितियाँ आती है, अनस्टेबिलिटी की जो परिस्थिति आती है, तो वहाँ पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है अपनी जो जो ज़रूरत पड़े तो पीस कीपिंग मिशंस भी है वो वहाँ पर भेजता है। क्योंकि जो इनकी स्थापना का जो उसके पीछे का जो मेन ऑब्जेक्टिव था कि पहले आप देखें जो लीग ऑफ नेशंस है उसकी जो स्थापना है वो विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध के बाद या, या फिर कहे तो ग्रेट वॉर के बाद की गई थी, क्योंकि उस वक्त काफ़ी जो जान हानि और मान हानि हुई थी। तो सब जो विजेता देश है उन सबने तय किया कि हम ऐसी जो लीग ऑफ नेशंस जैसा एक संगठन बनाए गए, ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए कि ताकि विश्व में दूसरी बार ऐसी जो प्रथम विश्व युद्ध जैसी जो परिस्थिति है उसका निर्माण दूसरी बार ना हो। लेकिन ये लीग ऑफ नेशंस है वो काफ़ी उस वक्त वीक हुआ करता था। उसमें भी ये जो लीग ऑफ नेशन का इस्तेमाल है वो ब्रिटेन और फ्रांस है वो अपने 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 नेशनल इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए करते थे। तो शायद लीग ऑफ नेशंस बना, फिर भी जो द्वितीय विश्व युद्ध है वो उस द्वितीय विश्व युद्ध की जो घटना है वो घट गई थी। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो जो विजेता देश थे उन सबने ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी माफ कीजिएगा यूएन के जो चार्टर बनाए उसमें भी ये जो एक ऐसी ऑर्गन का जो उन्होंने ऑर्गन बनाने का तय किया कि उससे हम मिलिट्री है उसका भी इस्तेमाल, जो फोर्स है उसका भी इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। तो इसी से ही ये जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है उसको काफ़ी अहमियत है वो दी जाती है। ये यूएन के बनने के बाद ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है उसकी पहली जो मीटिंग है, पहला सेशन हुआ था जनवरी 1946 में। उसमें पंद्रह मेंबर है वो होते हैं, उसमें सबको एक एक वोट है वो दिए जाते हैं। Under the charter of under all member state are obligated to comply with the council decisions. वही जो security council recommend to the general assembly तो appointment of the secretary general. ये जो जनरल असेंबली से ही ये जो रिकमेंडेशन है वो सिक्योरिटी काउंसिल द्वारा की जाती है। जो ये सेक्रेटरी जनरल है उसकी भी अपॉइंटमेंट में ये महत्वपूर्ण जो भाग है वो उसमें अपना योगदान है वो देते हैं। वहीं जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है उसके भी जो जजेस है उसके भी जो चुनाव होते हैं उसमें भी ये यूएनएससी है उसका बहुत ही अहम है वो रोल है वो होता है। तो इसीलिए भी यूएनएससी में परमानेंट सीट पाने के लिए भारत है वो अपनी इतनी जो एफर्ट्स है वो कर रहा है। तो chapter six and seven of the UN charter deals with the mechanism of working of the UNSC. जो यूएन चार्टर के छः और सातवां जो चैप्टर है वो इस यूएनएससी के जो मैकेनिज्म है उससे जो मैकेनिज्म है वो चैप्टर सिक्स और सेवन में दिया गया है। तो उसमें जो चैप्टर सिक्स है उसमें पैसिफिक सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स जो टाइटल के अंडर काफ़ी ऐसे जो लॉस है वो दिए गए हैं। यानी कि कोई भी ऐसे विषयों में जो डिस्प्यूट्स होते हैं तो उसका सेटलमेंट पैसिफिस्ट यानी कि जो शांतिपूर्ण तरीके से होना चाहिए, ये उसका मेन जो गोल है वो तय किया गया है। उस वही जो चैप्टर सेवन है उसमें लिखा गया है कि action with respect to threat to the peace, breaks of the peace and act of aggression, यानी कि जो शांति है उसको बनाए रखने के लिए जो जो यूएनएससी है वो धमकी भी दे सकता है। अगर शांति का जो उल्लंघन होता है तो उसकर जो फोर्सेस है, अग्रेशन है, वो भी ये जो यूएनएससी है वो दिखा सकता है। The UN Charter authorize the Security Council to take action on the behalf of the members and to make decisions and recommendation. ये यूएन चार्टर है वो यूएनएससी को ऑथराइज करता है कि आप जो सब मेंबर्स के बिहाफ से ये जो सिक्योरिटी काउंसिल है वो ही तय करती है कि जो फोर्सेस है उसका इस्तेमाल है वो कहाँ करना है और कितना करना है। Charter mention neither binding और नॉर बाइंडिंग रिजोल्यूशन। वहीं आप देखें तो जो परमानेंट मेंबरशिप की जो हमने बात की है तो उसमें जो परमानेंट जो जो मेंबर जो यूएनएससी में है उसमें यूएसए है, ब्रिटेन है, फ्रांस है, रशिया है और चाइना है। लेकिन आप देखें तो इसका भी जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अच्छी तरीके से नहीं हुआ है। वहीं जो अमेरिका है वो पूरे के पूरे अमेरिकी कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करता है। वहीं ये जो दोनों देश है जो कि उनकी पॉपुलेशन भी कम है, उनकी इकोनॉमी भी उतनी ज़्यादा नहीं है, फिर भी यूरोप भी उतना छोटा है तो फिर भी उनको रिप्रेजेंटेशन दो दी गई है। वहीं इसीलिए भी ये जो जर्मनी है वो वहाँ पर चाहता है कि उनको भी वहाँ पर एक परमानेंट सीट मिले। वहीं जो एशिया की भी बात करें तो रशिया और चाइना को दिया गया है। और वहीं एशिया की भी बात करें तो ये जो एरिया है वहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है और सिर्फ इस सोल पॉपुलेशन का अकेला जो रिप्रेजेंटेटिव है वो है चाइना। तो ये भी एक, इसलिए भी ये लोग है वो चाहते हैं। वही जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है वहाँ से कोई भी ऐसा जो मेंबर है वो यूएनएससी में नहीं है। और साथ ही साथ देखें तो यूएनएससी के जो भी पीस कीपिंग मिशंस हुए हैं उसमें सबसे ज़्यादा अफ्रीका में ही हुए हैं। तो इसलिए भी अफ्रीका चाहता है कि हमारा खुद का एक रिप्रेजेंटेटिव है वो होना चाहिए। तो शायद ये जो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अच्छी तरीके से नहीं हुआ है, शायद इसीलिए सब देश चाहते हैं कि जो यूएनएससी है उसका रिफॉर्म्स है वो होना चाहिए। वहीं आप इकोनॉमी और वर्ल्ड में स्टेटस की बात करें तो यूनाइटेड किंगडम का आज उतना जो स्टेटस है वो उतना उस वक्त जो पहले विश्व युद्ध के वक्त हुआ करता था वो उतना नहीं है। तो इसीलिए भी जो उसके यूएन जो यूके से अधिक ज़्यादा जो ताकतवर देश है जैसे कि जो भारत है और जापान भी देखे तो इकोनॉमिकली उससे क्या काफ़ी मजबूत है, जर्मनी है वो भी इकोनॉमी उससे मजबूत है, जो ब्राज़ील है वो भी उसकी जो इकोनॉमी है अभी ग्रो कर रही है, लेकिन उसकी जो यूके की तुलना में इसकी टेरिटरी देखे तो काफ़ी बड़ी है, वही पॉपुलेशन भी ज़्यादा है। तो ये इसलिए भी सब देश चाहते हैं कि अगर जो ब्रिटेन जैसे जो देश है इसमें मेंबर है तो हमें भी मेंबरशिप है मिलनी चाहिए। वहीं आप एक बात गौर करेंगे कि ये जो सारे के सारे जो परमानेंट मेंबर है वो प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध के विजेता देश है और ये सब जो विदेश विजेता देश है इन्होंने ही ये सब है वो बनाए हैं, तो वो लोग तो अपना इंटरेस्ट पूरा करने के लिए सब है वो चाहेंगे ही। तो इसलिए भी कोई भी देश है वो वीटो पावर और परमानेंट मेंबरशिप है, न, है वो नहीं छोड़ना चाहता। तो अब देखते हैं कि जो वीटो है, वीटो का वीटो का जो लिटरली मीनिंग देखे तो इसका लैटिन में अर्थ होता है आई फॉरबिड, यानी कि जो यूनिलेटरल स्टॉप है, वीटो को नेगेटिव वर्ड भी कहा जाता है, यानी कि कोई भी ऐसी जो एक्शन की जो हम तय किया जाए कि यूएनएससी में कोई भी एक्शन तय किया जाए कि इसके खिलाफ हम एक्शन लेंगे, वहीं कोई भी ऐसा देश है वो वीटो का इस्तेमाल कर लेता है तो पूरा का पूरा जो एफर्ट्स किया गया है वो फैल जाता है। तो इसलिए भी वीटो है उसको नेगेटिव वोट भी कहा जाता है। और ये जो वीटो का जो कॉन्सेप्ट है वो रोमन काउंसिल है उसी से ही लिया गया है। तो अब जो आर्टिकल 27 है यूएन चार्टर का, उसी उसमें भी जो ये चैप्टर 5 है, आर्टिकल 7 ऑफ चैप्टर 5, वो इस जो परमानेंट मेंबरशिप और साथ ही साथ जो मेंबर्स को जो वोट दिया गया है उसी से ही ये डील करता है। आर्टिकल 27 ऑफ चैप्टर 5 के तहत each member of the Security Council shall have one vote. Decisions of the Security Council on procedural matters shall be made by an affirmative vote of 9 members. वहीं जो जो decisions of all Security Council on the other matters shall be made by an affirmative vote of 9 members, including the concurring votes of the permanent members, providing that in decisions under Chapter 6 under paragraph 3 or Article 25 a party to dispute shall abstain from voting. तो ये जो सब है वो आर्टिकल 27 है उसमें दिया गया है। तो ये आर्टिकल 27 के अंदर ही ये जो वोटिंग पावर है इन सब मेंबर्स को उसको दी गई है। वही जो ये परमानेंट मेंबर्स को जो वीटो दिया गया है वो इसी आर्टिकल के तहत है वो दिया गया है। तो अब देखते हैं कि जो पी फाइव यानी कि जो परमानेंट फाइव मेंबर्स है उन्होंने कब कब और कितना जो इस्तेमाल है वो जो वीटो पावर है उसका इस्तेमाल किया है। सबसे ज़्यादा वीटो पावर का इस्तेमाल यूएसएसआर ने किया है और साथ ही साथ यूएसए ने भी उतना ज़्यादा इस्तेमाल है वो किया है। वही जो फ्रांस है और जो यूके है उसने भी माइनर है वो इस्तेमाल किया है, वही चाइना ने भी उतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया है। तो सबसे पहले इसका एक एनालाइज देखते हैं कि जो जो ये रशिया और यूएसएसआर है उसने जो स्पेनिश का जो मुद्दा है, स्पेन का मुद्दा, उसके ऊपर भी काफ़ी बार जो वीटो किया है। वही जो भारत और पाकिस्तान का जो इश्यू है उसमें रशिया ने हमेशा भारत के फेवर में ही ये जो जब भी कोई ऐसा रिजोल्यूशन पास होता था तो रशिया और हमारी उस वक्त की दोस्ती अच्छी थी, आज भी अच्छी है, लेकिन उस वक्त ज़्यादा अच्छी थी। तो जो यूएसएसआर है उसने हमेशा भारत का ही पक्ष लिया है और कोई भी ऐसा रिजोल्यूशन आया है तो उसको वीटो कर दिया है। for एग्जांपल 1971 के वॉर हुआ तब भी जो इसने है वो, तब अमेरिका ने चाहा कि भारत के खिलाफ एक्शन लिया जाए, लेकिन तब यूएसएसआर है उसने वीटो कर दिया। उसके बाद ग्रीक के ऊपर कोंगो और कोरिया के जो मैटर है, इश्यू है, वहाँ पर भी यूएसएसआर है उसने वीटो कर दिया था। उसके बाद आते हैं चाइना। चाइना ने भी Russia, Zimbabwe, Myanmar, Middle East और ग्वाटेमाला जैसी जो इश्यूज हुए थे वहाँ पर अपना वीटो का इस्तेमाल किया है। वहीं फ्रांस की बात करें तो फ्रांस ने मेनली अपनी जो कॉलोनीज थी उसी के लिए इसका इस्तेमाल किया है, वही जिसमें नामीबिया है, साउथ अफ्रीका और लीबिया है। वही जो इजिप्ट और इसराइल का जो डिस्प्यूट हुआ था, जो सुएज क्राइसिस हुआ था, वो तब भी उसने उसका इस्तेमाल किया था। वही जो इसने भी स्पेनिश क्वेश्चन है इस, इसके लिए भी वीटो किया था। उसके बाद यूके है, उसका उसकी बारी आते हैं तो सदर्न रोड रोड एशिया का जो इश्यू यानी कि जिम्बाब्वे का जो इश्यू है उसके लिए भी उसने इसका इस्तेमाल किया था। वही साउथ अफ्रीका, नामीबिया और लीबिया है उसी के लिए साथ ही साथ जो इसराइल, इजिप्ट इसराइल मैटर्स है इसके लिए इसका इस्तेमाल किया है। अब एक बार गौर करेंगे कि सबसे ज़्यादा जो जो वीटो का इस्तेमाल हुआ है तो ये इसराइल, इसमें इसराइल के ऊपर ही ज़्यादा इस्तेमाल, जब जब इसराइल का जो इश्यू आता है तब सभी देशों ने अपने वीटो है इसका इस्तेमाल किया है। उसमें भी देखे तो ये ब्रिटेन, फ्रांस और यूनाइट यूएसए इन तीनों ने ही मिलकर सबसे ज़्यादा जो इसका इस्तेमाल इसराइल के लिए ही किया है। तो सबसे ज़्यादा आप देखें तो सबसे ज़्यादा जो वीटो का इस्तेमाल जिस क्वेश्चन के ऊपर हुआ है तो वो है इसराइल पैलेस्टाइन इश्यू। इसमें यूएसए ने हर बार इसका इस्तेमाल इसराइल के फेवर में ही किया है। उसके बाद साउथ अफ्रीका और इसराइल लेबनान के ऊपर भी किया है। वहीं जो निकारागुआ, वहाँ पर जो डिक्टेटरशिप है वहाँ पर उसका जो प्रॉक्सी शासन था यूएसए का, उसके लिए भी उसने इस्तेमाल किया था। वहीं नामीबिया है उसके लिए भी किया था। तो कहने का मतलब ये है कि जो वीटो है इसका इस्तेमाल सभी देश है वो अपने अपने जो नेशनल इंटरेस्ट है उसको पूरा करना चाहते हैं, तो भारत भी इसका इस्तेमाल, इसकी मांग है वो क्यों ना करे। तो इसीलिए भी भारत है वो काफ़ी सालों से जो यूएनएससी में परमानेंट मेंबरशिप और वीटो है वो चाहता है। हालांकि भारत को 1950 और 1955 में यूएसए और यूएसएस द्वारा यूएसएसआर द्वारा परमानेंट मेंबरशिप की ऑफर की गई थी, लेकिन हमारे जो प्रधानमंत्री है जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने जो ऑफर है वो ठुकरा दी थी। हालांकि ये जो बात है वो अलग बात है। तो अब देखते हैं कि जो UNSC Reforms है वो नेसेसरी क्यों है। तो देखें तो उसमें जो सब परमानेंट मेंबर है वो वर्ल्ड वॉर वन के जो विजेता देश है और चाइना उसका जो अलाइस था, तो पहले जो है वो रिपब्लिक ऑफ़ चाइना यानी कि जो ताइवान है, वो इसका मेंबर हुआ करता था। वही 1973 से पीपल्स रिपब्लिक ऑफ़ चाइना यानी कि जो कम्युनिस्ट चाइना है, उसको इसके सक्सेसर स्टेट के रूप में सब देशों ने मान्य रखा। तो अब देखें तो उसमें जो ज़्यादा से ज़्यादा जो देश है, वो चाहे वो यूएसएसआर हो, यूएसए हो, फ्रांस हो, ब्रिटेन हो या चाइना, ये जो विश्व युद्ध के विजेता देश है। तो इसीलिए भी ये एक बायस तरीके से अपने जो शक्ति है इसका इस्तेमाल करते रहते हैं। UNSC reforms is the need of the hour because UNSC, uh, UNSC still reflect the geopolitical architecture of Second World War. काफ़ी लोगों का ऐसा कहना है, स्कॉलर्स का कहना है कि यूएनएससी है वो जो सेकंड वर्ल्ड वॉर के वक्त की जो जियोपॉलिटिकल आर्किटेक्चर है उसी को ही ये रिफ्लेक्ट करता है, तो शायद इसीलिए भी है वो चाहते हैं। पहले चार मेंबर हुआ करते थे और सिर्फ़ एक बार उन्नीस में ही चाइना को इसमें इंक्लूड किया गया। और पहले चार नॉन परमानेंट जो मेंबर है वो हुआ करते थे, उसके बाद सिर्फ़ 1963 में उसको एक्सपांड किया गया। वहीं आप देखें तो जो परमानेंट मेंबर है उसमें अफ्रीका को के कॉन्टिनेंट है वहाँ से कोई नहीं है। ले और साथ ही साथ जो पचहत्तर प्रतिशत जो यूएनएससी है वो अफ्रीका के ऊपर ही फोकस किया गया है, तो शायद इसलिए भी इसका रिफॉर्म्स है वो जरूरी है। साथ ही साथ देखें तो यूएनएससी है उसका इफेक्टली इफेक्टिवली इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट है वहाँ पर वो रिस्पॉन्ड है वो नहीं कर रहा है, तो शायद इसीलिए भी है वो चाहते हैं। India in large number of countries believe that the current UN and its powerful Security Council does not reflect the ground realities of 21st century. Bharat के साथ साथ काफ़ी ऐसे देश है इन, इनका कहना यह है कि जो जो ये यूएनएससी है वो ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी की जो ग्राउंड रियलिटी है उनको नहीं जानता है। वो अभी भी द्वितीय विश्व युद्ध और कोल्ड वॉर के वक्त की जो जियोपॉलिटिक्स है वो उसी में ही उसी का जो उसी को ही रिफ्लेक्ट करते हैं, तो इसीलिए भी ये सब चाहते हैं कि अब नए तरीके से इसका जो रिफॉर्म्स है वो होना चाहिए। जो कोफी अन्नान ने जो 2005 में अन्नान प्लान दिया था, रिफॉर्म प्लान, उसी में भी इस बात का गौर है वो किया गया था। तो developing nations including India now play a larger role in both the international economy and politics का देखिए जो डेवलपिंग नेशंस है और साथ ही साथ जो दूसरे नेशन है जैसे कि जर्मनी है, जापान है, ये सब है वो इंटरनेशनल इकोनॉमी और पॉलिटिक्स में अब, अब इनका जो रोल है वो काफ़ी बड़ा हो चुका है। वहीं आप देखें तो फ्रांस और ब्रिटेन की जो इकोनॉमी है वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, उतनी मजबूत नहीं है, फिर भी इनको और साथ ही साथ इनकी पॉपुलेशन और इनकी मिलिट्री भी उतनी ज़्यादा ताकतवर नहीं है, फिर भी इनको ये जो परमानेंट जो मेंबरशिप है वो दी गई है। और साथ ही साथ देखें तो इकोनॉमी की बात करें तो जर्मनी और जापान है, वो इन दो देशों से काफ़ी मजबूत परिस्थिति में है, काफ़ी मजबूत इनका जो कंपैरिजन करें तो काफ़ी मजबूत है। वही जो मिलिट्री की बात करें तो भारत और है वो इन दो, दोनों देशों से काफ़ी ताकतवर है। तो इसीलिए भी ये जो रिफॉर्म्स है उसमें काफ़ी ऐसे जो देश है उनका कहना है कि इसका अच्छी तरह से कैसे, अच्छी तरीके से नहीं हुआ है। The global order has seen massive changes from American unilateralism to the rise of multilateral institutions such as BRICS. जैसा कि हमने पहले कहा है कि भारत के साथ साथ दूसरे देशों का कहना है कि जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जो ग्राउंड रियलिटीज है उसको ये रिफ्लेक्ट नहीं करता है, क्योंकि अब देखिए अब ग्लोबल ऑर्डर है वो काफ़ी चेंज हो चेंज हो चुका है। जो 1980 से अमेरिकन की जो हेजिमनी थी, यूनिलेटरलिज्म था, उस वो अब थोड़ा खत्म हो गए है। दूसरी जो सत्ता की धरी है, ताकत की धरी जो एक्सिस है वो अब उभरने लगी है। साथ ही साथ मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन है वो भी अब बनने लगे, जैसे कि जो ब्रिक्स है, जी ट्वेंटी है, उसके जैसे ताकतवर जो काफ़ी पावरफुल जो ट्रेड जो जो कंट्री ब्लॉक्स है वो बनने लगे हैं। तो ये भी एक बहुत ही बड़ा कारण है कि यूएनएससी का जो रिफॉर्म्स है वो होना चाहिए। उसके बाद आता है एक्सक्लूसिव न्यूक्लियर क्लब, यानी कि जो ये पांचों के पांचों जो है वो एक एक्सक्लूसिव न्यूक्लियर क्लब ही है। वो ये जो देश है वो किसी को भी अब नया न्यूक्लियर देश बनना नहीं देना चाहते। जब भी कोई न्यूक्लियर बॉम्ब वेपन्स बनाने की, डेवलप करने की कोशिश करता है तो सबसे पहले जो थ्रेट है वो इन पांचों देशों द्वारा ही दिया जाता है। तो इसीलिए भी सब देश है वो चाहते हैं कि ये जो रिफॉर्म्स है वो होना चाहिए। तो अब देखते हैं यूएनएससी का जो फेलियर है, फेलियर की बात करें तो सबसे पहला आता है यूनिलेटरल एक्शन। यूनिलेटरल एक्शंस में भी अब देखिए तो जो अमेरिका है वो हर बार यूनिलेटरल एक्शंस है वो इसी का ही जो ऊपर ज़्यादा जोर है वो देता है। तो इसीलिए भी जो यूएन है वो, ये जो यूएनएससी है वो फेलियर के रूप में जाना जाता है। चाहे वो 1973 का लीबिया के ऊपर जो यूएनएससी का रिजोल्यूशन हो उसको भी हम कह सकते हैं। वही उसके बाद यूनिलेटरल मिलिट्री एक्शन है जो यूएस का इराक में जो 2003 में, उसमें भी देखे तो जो अमेरिका है उसने अपनी मनमानी है वो की थी, तो इराक को पूरी तरह बर्बाद किया था। उसमें भी यूएनएससी है उसका कोई भी रोल है वो नहीं था। अमेरिका ने यूएनएससी को पूर्ण रूप से कह दिया था कि आप हमारे मैटर में इंटरवेन नहीं करेंगे। तो ये भी एक कारण है यूएनएससी का फेलियर का। उसके बाद जो लीबियन इंटरवेंशन है 2011 का, जब लीबिया में सिविल वॉर जैसी परिस्थिति आई, गद्दाफी को निकालने के लिए लोग सड़कों पे आए। तो ये जो सब देश है जो अपने आप को डेमोक्रेसी के सब जो रखवाले कहते हैं, ह्यूमन राइट्स के रखवाले कहते हैं। तो इन सब देशों ने डेमोक्रेटिकली ना होके सीधे के सीधे ऑटोक्रेटिक तरीके से ही पूरा जो लीबिया में है इंटरवेंट किया। और साथ ही साथ देखें तो काफ़ी जगहों पर जो वियतनाम है वहाँ पर भी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल है वो पूरी तरह है वो फेल रहा है। तो ये जो सब ऐसे क्वेश्चन है उसमें जो यूएनएससी है उसका कोई रोल है वो नहीं रहा है। और साथ ही साथ देखें तो जब जब उस वक्त जो कोल्ड वॉर चल रही थी तब तो एक जो बैलेंस है वो बना रहा था, लेकिन अब देखें तो अमेरिका को टक्कर देने के लिए जो चीन है वो हाल ही के पाँच पाँच से दस साल से जो उभरा है, वहीं जो उसके 1980 से 2010 की बात करें तो तब जो अमेरिका है वो अपनी खुद की हेजीमनी वो है वो चला रहा था। तो इसीलिए भी यूएनएससी है उसको फेलियर हम गिन सकते हैं। साथ ही साथ जो सिक्योरिटी काउंसिल है वो कॉन्ग्लोमेरेट जो प्रॉब्लम है उसमें वो फैल रहा है, चाहे वो वेस्ट एशिया की जो पॉलिटिकल टर्मोइल है और साथ ही साथ जो इस्लामिक स्टेट है उसका, उसकी मैटर्स है, उसका जो क्वेश्चन है उसमें भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है वो पूरी तरह से फैल रहा है। और यूनिलैटरल एक्शंस की बात करें तो सीरिया में भी जो अमेरिका अभी कर रहा है वो भी कोई भी ऐसी जो जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट है उसका सोल्व करने के लिए यूएनएससी है, लेकिन अमेरिका है वो अपनी मनमानी है वो कर रहा है। साथ ही साथ देखें तो जो चाइना है वो भी अपना जो एक्सपांशन एक्सपांशनिस्ट है, जो उसका एसर्टिव है वो भी अब काफ़ी बढ़ चुका है। चाइना है वो विस्तारवाद की तरफ बढ़ रहा है, तो उसमें भी जो यूएनएससी है उसने कुछ चाइना को नहीं कहा है। और साथ ही साथ देखें तो जो अपने मैरीटाइम नेबर्स और साउथ चाइना सी में जो चाइना अपना एकाधिकार काफ़ी सालों से सभी देशों को बता रहा है कि साउथ चाइना सी है वो हमारा है, तो तब भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है वो एक कहा जाए तो एक जैसे कि हाथ कैसे बंधे हो ऐसे एक पपेट की तरह ही वो चुप रहा है। तो ये भी एक और साथ फेलियर है। और साथ ही साथ देखें तो रसिया है उसने भी जो एनेक्सेशन किया क्रीमिया का, तब भी कोई भी ऐसे देश है वो आगे नहीं आए। और अब आप देखें तो वेस्ट और जो रशिया के बीच जो स्टैंड अप चल रहा है हाल ही के अभी के सालों में, तो उसमें भी सिक्योरिटी काउंसिल है उसका कोई भी रोल है वो नहीं है इन सब जो सेटलमेंट डिस्प्यूट है उसको सेटल करने में। तो ये भी एक बहुत ही बड़ा फेलियर के रूप में देखा जा सकता है। तो इसीलिए ही सब देश है वो चाहते हैं कि ये जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है उसको पूरी तरह से कोलैप्स किया जाए और नई तरीके से बनाया जाए। और वो सब जो देश है वो नहीं चाहते इसमें जो परमानेंट मेंबरशिप वाले, तो सब जो बाकी के जो देश है वो ये चाहते हैं कि आप कोलैप्स ना करें, लेकिन सिर्फ रिफॉर्म्स तो लाए, तो इसी से ही जो बैलेंस है वो बना रहेगा।
अब देखते हैं भारत की जो कुछ एफर्ट्स है उसकी बात करते हैं। तो जो हम, हमारे पहले प्रधानमंत्री है उनके शब्दों में कहे तो जो उनका यूएन के प्रति जो भाव था तो वो यूएन के प्रति होल हार्टेड कोऑपरेशन की बात करते थे। वही in its council to which her geopolitical position and contribution toward peaceful progress entitle her. जो भारत का जो कंट्रीब्यूशन है वो भी यूएन में देखे तो पीस के ऊपर ज़्यादा है, वो पैसिफिस्ट हमारी पॉलिसी है वो रही है। तो और भी साथ ही साथ देखे तो नेहरू की जो फॉरेन पॉलिसी और यूएन चार्टर है उसमें भी काफ़ी जो सिमिलरिटी है वो देखी जाती है। तो इसीलिए भी भारत है वो इसीलिए इन सब बातों से ही बातों को ग्राउंड के ऊपर रखते हैं, रख रख के ही भारत ये जो यूएनएससी है उसमें परमानेंट मेंबरशिप चाहता है। वहीं भारत है वो काउंसिल के नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में पचास से इक्यावन, बहत्तर से तिहत्तर, सतहत्तर से अठहत्तर, चौरासी से पंचासी, इक्यानवे से बानवे और 2011 से बारह के बीच वो भारत है वो नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में रहा है। और इंडिया ने इस सब जो वहाँ पर जो अपना एक्सपीरियंस, अपना जो योगदान दिया है उसको रिहर्सल for परमानेंट मेंबरशिप के रूप में भारत है वो देखता है। तो अब जो जब जो लास्ट टर्म हमारी जो 2011 और 12 में जो हमारी जो इलेक्शन हुआ था उसमें भी आप देखें तो जो नॉन परमानेंट सीट के लिए हमने हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट है वो जनरल असेंबली में पाए हैं। वही जो 1996 में हमने जो जो हमारी पॉपुलैरिटी है वो कितनी है उसको भी हम उसको देख सकते हैं। और साथ ही साथ जब हमने 1996 के इलेक्शन में हम हारे तो उसमें जापान से हम सिर्फ वाइड मार्जिन से ही हारे हैं। तो इसी से ही भारत की जो पॉपुलैरिटी है वो देख सकते हैं, हम कह सकते हैं। और साथ ही साथ देखें कि जो जिन जिन देशों की ये मांग है कि यूएनएससी में हमें परमानेंट मेंबरशिप चाहिए, उसमें सबसे अच्छा जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो भारत का ही है, चाहे वो डेमोक्रेसी में हो, इकोनॉमी में हो या फ्रीडम में हो। तो इसीलिए भी आप देखें तो भारत को ये सब जो देश है वो लिस्ट कंट्रोवर्शियल कैंडिडेट के रूप में देखते हैं। तो इसलिए भी ये जो है वो हम भारत इसकी जो मेंबरशिप है वो चाहता है। वहीं आप देखें तो जो वेस्ट एशिया है उसके साथ ही हमारे जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छे हैं। और साथ ही साथ जो अफ्रीकन यूनियन है वो भी भारत को एक अपने सहयोगी के रूप में देखता है। तो शायद इसलिए भी सब देश चाहते हैं कि भारत है वो इसका मेंबर बनना चाहे, सिवाय के चाइना और पाकिस्तान।
अब यूएन भारत का जो कंट्रीब्यूशन है यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग में उसकी बात करें तो भारत में तकरीबन दो, एक लाख से अस्सी हज़ार से ज़्यादा जो हमारे सैनिक है वो ब्लू हेलमेट के नीचे सर्व कर चुके हैं। और साथ ही साथ अभी के हाल ही के कुछ जो वक्त में देखे तो तकरीबन सात हज़ार से आठ हज़ार जो पीस कीपर्स है हमारे वो अभी तेरह मिशन से ऐसे ग्यारह कंट्री में उसमें अभी सर्व कर रहे हैं। और साथ ही साथ देखें तो भारत की जो स्टेटिस्टिक देखें तो हमारी पॉपुलेशन है 1.2 बिलियन, हमारी जो इकोनॉमी है वो 2.8 ट्रिलियन, जो कि थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है पीपीपी में। वहीं जो भारत एक न्यूक्लियर पावर स्टेट है उसके पास थर्ड लार्जेस्ट स्टैंडिंग आर्मी है। और साथ ही साथ भारत एक बहुत ही मजबूत साथीदार है यूएन यूएनएससी का और पीस कीपर्स के लिए लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है। तो इन सबसे ही भारत का जो ग्राउंड है वो मजबूत होता है, जो क्राइटेरिया है वो पूरा होता है। साथ ही साथ देखें तो फ्रांस और यूके की जो इकोनॉमिकली कंडीशन और जो मॉरल कंडीशन है वो भारत से काफ़ी कम है। जो यूके और फ्रांस के अलाइस देश की बात करें तो कोई भी ऐसे देश है वो इस, इनके अलाइस हम नहीं कह सकते कि जिसने अभी भारत के पास अलाइस है। तो इन सब क्राइटेरिया से ही भारत है वो परमानेंट मेंबरशिप है वो चाहता है। और साथ ही साथ देखें तो भारत है वो most influential players in economic organisation like the WTO, BRICS and G twenty, यानी कि जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ब्रिक्स और जी ट्वेंटी जैसे जो मोस्ट इन्फ्लुएंशियल प्लेयर है इको जो इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है बड़े बड़े, उसमें भारत एक मोस्ट इन्फ्लुएंशियल प्लेयर के रूप में उभर रहा है। तो इन सब क्राइटेरिया से ही भारत है वो मेंबरशिप चाहता है। वहीं आप पीस कीपिंग मिशंस की कुछ जो बात है वो कर लेते हैं। जो पीस कीपिंग ऑपरेशन है वो क्या है कि peace keeping operation is a joint venture of many players with legitimate interest operating within parameters of mandate, यानी कि उनको जो मैंडेट दी गई है, उनके जो पैरामीटर तय किए गए हैं वो इसी की अंडर इसी की अंडर है वो पीस कीपिंग ऑपरेशन है वो किए जाएंगे। अब यूएनएस के यूएनएससी के जो पीस कीपिंग मिशन है उसमें जो जो गाइडलाइंस होती है उसमें बेसिक थ्री प्रिंसिपल्स दिए गए हैं। उसमें consent of parties, impartiality, non use of force except it self defence and defence of mandate. तो इन तीनों के प्रिंसिपल से ही ये जो पीस कीपिंग मिशंस है वो चलाए जाते हैं। वहीं जो पीस कीपर्स का काम सिर्फ फोर्स का इस्तेमाल करना नहीं है, सिर्फ पीस बनाए रखना नहीं है, उसमें सिर्फ फोर्स का इस्तेमाल ही नहीं करना है। उसमें जो सिविल अफेयर्स है, पॉलिटिकल अफेयर्स है, public information, military operation, mine action assistant, police, judiciary, law, Human rights, gender mainstreaming, administration and support, security and safety of staffs, electoral assistance, humanitarian assistance, refugees and internal dispute displaced person, recovery and development of sustainable peace. तो ये सब बात है, जो ये सब कॉन्सेप्ट है वो इस यूएन पीस कीपिंग मिशंस में इसको इस इन सब के लिए यूएन पीस कीपिंग मिशंस को मैंडेट दी जाती है। विश्व के किसी भी जो कोने पे वहाँ पर जो डिस्प्यूट होती है तो यूएन पीस कीपर्स का काम इन सब जो civil affairs, political affairs, public information, ये जो सब बातें है उसका ध्यान है वो रखना है। और साथ ही साथ देखें तो यूएन पीस कीपिंग जो अपना काम है वो काफ़ी काफ़ी जगहों पर अच्छी तरीके से किया है। तो इसीलिए भी ट्वेंटी नाइन्थ जो मई है उसको international day of UN peace keepers के रूप में मनाया जाता है, to commemorate the memory of UN peace keepers who have lost their lives. यानी कि जो पीस को बनाए रखने के लिए जिन जिन फौजियों ने अपनी जो जान है अपना बलिदान दिया है और साथ ही साथ जो लोग अभी सर्व कर रहे हैं उसकी डेडिकेशन, प्रोफेशनलिज्म और करेज के लिए ही ट्वेंटी नाइन्थ मई को ये मनाया जाता है। और साथ ही साथ देखें तो भारत की बात करें तो हमारे जो काफ़ी जो सैनिक है वो इसमें शहीद हुए हैं काफ़ी। for एग्जांपल उसमें सबसे ज़्यादा जो एग्जांपल अच्छा है वो है कैप्टन गुरबचन सिंह सलारिया, जिनको बाद में हमने जिन्होंने कोंगो में अपनी जो बलिदान दिया था उसीलिए उनको परमवीर चक्र से है भी उसको उनको नवाजा गया है। तो ये जो पीस कीपिंग मिशन है उसमें सिर्फ फोर्स का इस्तेमाल नहीं होता है, ये सब जो बातें हैं वो भी उनका ध्यान रखा जाता है। अब बात करते हैं कि जो भारत की हाल ही में कुछ जो एफर्ट्स भारत ने की है उसमें जो जनरल असेंबली है उसमें जब हमारे प्रधानमंत्री sixty nine UN United Nation General Assembly की जो मीटिंग हुई थी उसमें सितंबर 2015 में हमारे जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने सिक्योरिटी काउंसिल को रिफॉर्म्स की बात रही कही थी और उन्होंने कहा है कि उन make it more democratic and participative. तो वहाँ पर उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से अपनी जो बात है वो रखी है। उनका कहना है कि रिफॉर्म से ही जो उसमें जो डेमोक्रेटिक जो कॉन्सेप्ट है, जो आइडियाज है वो ज़्यादा रिलेवेंट कर तरीके से काम करेंगे। तो ये सब बातों से ही हम जो कहे तो जो यूएनएससी की जो रिफॉर्म्स है वो नेसेसरी होने चाहिए। अब बात करते हैं भारत की जो परमानेंट सीट की जो बीड है उसकी बात करते हैं। India's bid for permanent membership the UNSC received a major boost on October 2050 when the United Nations General Assembly agreed to adopt a negotiating text for Security Council reforms. यानी कि जो सितंबर में जब प्रधानमंत्री ने जनरल असेंबली में भाषण दिया था, उसके एक महीने बाद अक्टूबर 2015 में जो जनरल असेंबली है, उन्होंने negotiating text for Security Council reforms है, उनके ऊपर एग्री हुए हैं, जो कि हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है और मेजर बूस्ट के रूप में देखा जाता है। भारत क्यों चाहता है कि हम भी उसके मेंबर बने, उसके भी दो रीजन है। पहला ये कि वीटो पावर है, उसका इस्तेमाल भारत है वो अपने नेशनल इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए करेगी, जैसा कि पाकिस्तान, जो पाकिस्तान हर बार भारत के ऊपर कोई ना कोई ऐसी जो इमरजेंसी परिस्थिति है वो खड़ा करता है, तो तब हमारे जो हाथ है वो बंधे रहते हैं। अभी जो हमारे पास जो वीटो पावर आ जाएगा तो इसका इस्तेमाल है वो हम काफ़ी अच्छी तरीके से करेंगे टेररिज्म के खिलाफ, और जो जो पाकिस्तान जो सीज फायर वायलेशन कर रहा है इसके खिलाफ भी हम अच्छी तरीके से कर सकते हैं। दूसरा, ग्लोबल पावर की और रीजनल पावर के तरह हमारा जो राइज हुआ है उसी और साथ ही साथ भारत ज़्यादा से ज़्यादा जो की रोल है वो प्ले करना चाहता है इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी में, तो इसीलिए भी भारत है वो परमानेंट जो सीट है वो चाहता है। अब देखते हैं भारत के साथ साथ कौन कौन से ऐसे जो देश है वो परमानेंट मेंबरशिप जो है वो चाहते हैं। उसमें सबसे पहला है जी फोर नेशन, जो कि अभी जो ये परमानेंट मेंबरशिप है उसके बाद ये सबसे ताकतवर देश के रूप में जाने जाते हैं। जो जी फोर है उसमें इंडिया, ब्राजील, जर्मनी और जापान, ये जो चारों के चारों जो देश है वो एक दूसरे की जो परमानेंट सीट की बीट है वो एक दूसरे को ये सपोर्ट करते हैं कि अगर ब्राजील को मिल जाएगी तो ये तीनों के तीनों देश सपोर्ट करेंगे, अगर भारत को को भारत की जो एफर्ट है वो आगे बढ़ाई जाएगी तो ये तीनों के तीनों जो देश है वो सपोर्ट करेंगे। उसमें भी देखे तो भारत है, उसके बाद पॉपुलेशन ज़्यादा है वो, तीसरी सबसे बड़ी आर्मी और तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी है। वहीं जो ब्राज़ील है वो लेटिन अमेरिका में सबसे ताकतवर नेशंस के साथ साथ उनकी इकोनॉमी भी उतनी बड़ी है। वहीं जर्मनी की बात करें तो विश्व में अब चौथे नंबर के ऊपर उनकी इकोनॉमी है और जापान की इकोनॉमी है वो तीसरे नंबर पर है। तो इन सब का जो क्लेम है वो पूरे के पूरे जो क्राइटेरिया है उसके उसके अंदर अंतर्गत ही ये जो सब है वो क्लेम करते हैं। उसके बाद आता है स्मॉल फाइव, यानी कि जो इसे एस फाइव भी कहा जाता है, जिसमें कोस्टारिका, जॉर्डन, लाइकेंस्टाइन, सिंगापुर और स्विट्जरलैंड जैसे जो शांतिप्रिय देश है वो भी उसका उनको मेंबरशिप नहीं चाहिए, लेकिन उनका कहना है कि उसमें रिफॉर्म्स होना चाहिए और ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा है वो होनी चाहिए। वही जो अफ्रीकन यूनियन है उसका भी कहना है कि जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसका रिफॉर्म्स होना चाहिए, उसमें जो अफ्रीका और लैटिन अमेरिका है उसको परमानेंट मेंबरशिप देनी चाहिए। साथ ही साथ जो रीजनल एरियाज को ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन है वो देना चाहिए। वहीं जो अरब नेशंस यानी कि जो मुस्लिम्स नेशन है उनका क्लेम है रीजन रीजनल बेस है, रिलीजियस बेस है। उनको कहना है कि, कि, कि सारे के सारे जो जो इस्लामिक कंट्रीज है उसका एक रिप्रेजेंटेटिव उनको देना चाहिए। वहीं ये भी ये लोग जो है वो क्लेम करते हैं। वहीं दूसरा है एल सिक्सटी नाइन। तो L sixty nine is a major bloc united by the common cause of achieving lasting reforms of UNSC। ये जो एल सिक्सटी नाइन जो देश है जिसमें Africa, Asia, Caribbean, South American और पैसिफिक नेशंस के जो और साथ ही साथ जो जी फोर पे ब्राजील, इंडिया और साउथ अफ्रीका भी इसके मेंबरशिप है, मेंबर है। इन सब का कॉमन कॉज क्या है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स होना चाहिए। तो ये, ये उनका कॉमन क्लॉज है, ये भी एक चाहते हैं। उसके बाद आता है कैरिकॉम ब्लॉक, यानी कि कैरेबियन नेशंस का जो कैरिकॉम ब्लॉक है वो भी ये लोग चाहते हैं कि उसमें ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा आनी चाहिए और जो डेमोक्रेटिक तरीके से इसका इस्तेमाल है वो करना चाहिए। तो ये भी अपनी जो मांग है वो रख रहे हैं। उसके बाद आता है एसीटी ग्रुप्स। ये एक क्रॉस रीजनल 27 जो छोटे और मिस मिड साइज देशों का एक ग्रुप है जिनको अकाउंटेबिलिटी, कोहेरेंस और ट्रांसपेरेंसी यूनाइटेड इनकी मांग मेन जो उनकी मांग है वो अकाउंटेबिलिटी, कोहेरेंस और ट्रांसपेरेंसी है। तो ये भी एक जो ग्रुप है वो क्लेम कर रहा है। तो आप देखें तो जो अलग-अलग जो रीजनल जो ब्लॉक्स है वो अलग-अलग तरीके से जो परमानेंट मेंबरशिप है उनकी मांग है वो कर रहे हैं। तो अब भारत की जो यूएनएससी की जो बीड है उस कौन-कौन सपोर्ट कर रहे हैं, उसमें जो India candidate candidature as potential permanent UNSC members has received support from the vast majority of nations। जो काफी ऐसे जो देश है वो चाहते हैं कि भारत है वो इसका मेंबर बने, क्योंकि सब सबको विश्वास है कि भारत है वो इसका गलत इस्तेमाल है वो नहीं करेगा, चाहे वो अफ्रीकन यूनियन हो या फिर वेस्ट एशियन कंट्रीज। और साथ ही साथ देखें तो जो परमानेंट मेंबर्स के भी जो पर, जो पांच परमानेंट मेंबर है उसमें चार ऐसे जो है यूएसए, फ्रांस, रशिया और ये जो यूके है वो वोकली तो सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन उनके जो एफर्ट्स है वो नहीं कर रहे। लेकिन हालांकि वो अंदर अंदर ही अंदर है वो भारत का सपोर्ट है वो कर रहे हैं। और साथ ही साथ देखें तो भारत का सिर्फ अकेला ही ऐसा ओपोनेंट है परमानेंट मेंबरशिप का, वो है चाइना। चाइना नहीं चाहता कि जो भारत है वो इसका जो मेंबर है वो नहीं बने, क्योंकि वहीं आप देखें तो चाइना का कहना है कि भारत है वो इसका इस्तेमाल पाकिस्तान के खिलाफ कर रहा है, तो भारत है वो चाइना है वो नहीं चाहेगा कि भारत को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में मेंबरशिप मिले।
वहीं आप देखें तो कोई कुछ ऐसे जो नेशन है वो स्ट्रोंगली सपोर्ट कर रहे हैं, जिसमें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, सिंगापुर, मलेशिया है, पूरा पूरा अफ्रीकन यूनियन है, वो भारत की जो परमानेंट मेंबरशिप है उसको काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं कौन ओपोज कर रहा है? हमारा जो ट्रेडिशनल एनिमी है, परंपरागत शत्रु, वो तो हमेशा ही भारत का जो ओपोज है वो करेगा। उसके बाद एक जो ग्रुप है जिसको यूनि यूनाइटिंग for कंसेंसस यानी कि यूएफसी, जिसको कॉफी क्लब भी कहा जाता है, जो कि 1995 में ये जो जीएस जी फोर्स की जो बीड है परमानेंट मेंबरशिप की, उसको ओपोज कर रहे हैं। उसमें भी देखे तो कभी कॉफी क्लब में जो पाकिस्तान है वो भारत की जो बीड है उसको ओपोज कर रहा है। वही इंडोनेशिया, ईरान, साउथ कोरिया है वो जापान की बीड को ओपोज कर रहा है। वहीं जो तुर्की है, इजिप्ट, अल्जीरिया, इटाली और जो स्पेन है वो जर्मनी है उसको ओपोज कर रहे हैं। वही कनाडा, मेक्सिको और अर्जेंटीना ये है वो एक इन सब जो अर्जेंटीना, मेक्सिको है वो ब्राजील को ओपोज कर रहे हैं। तो ये अलग अलग जो ये जो ग्रुप है जिसे कॉफी क्लब भी कहा जाता है, तो ये जी जी फोर की जो बीड है उसका अलग अलग अपने कुछ कुछ जो इंटरनल मैटर्स है उसी की वजह से अलग अलग तरीके से ये ओपोज कर रहे हैं। अब बात करते हैं जी फोर नेशंस की। जो जी फोर नेशंस की भी बात करें तो ये जो सब देश है वो इंडिया, जापान, जर्मनी और ब्राजील जो एक दूसरे की जो बीड है उसको सपोर्ट कर रहे हैं। Why they demand permanent seat in UNSC, वो क्यों इसमें चाहते हैं, उसमें भी जो कुछ क्राइटेरिया है ग्राउंड जो रखे गए उसमें भारत की बात करें तो भारत सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है ट्रूप्स यूएन पीस कीपिंग में, तो इस ग्राउंड के ऊपर वो दे भारत है वो चाहता है। वहीं Germany is the third largest contributor to the UN regular budget next to Japan. Bharat और माफ कीजिएगा अमेरिका, जापान के बाद जो जर्मनी है वो तीसरा सबसे बड़ा फाइनेंशियल कंट्रीब्यूटर है। वहीं आप देखें तो फ्रांस और ब्रिटेन का कुछ भी ऐसा कंट्रीब्यूशन नहीं है, फिर भी उनको दी गई है, तो इसीलिए भी ये जो जर्मनी है वो चाहता है। वहीं जापान जो है वो 1956 से यूएन का मेंबर है, उसके बाद वो रेगुलरली यूएन को तो बजट दे रहा है, साथ ही साथ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल उसमें भी अपनी जो कुछ एफर्ट्स है वो दे रहा है। वहीं देखें तो टू डिकेड से देखे 2010 के पहले से टू डिकेड, उसमें कंबाइंड तरीके से यूके, फ्रांस और चाइना है और रशिया, इन सबसे ज़्यादा जो जापान है वो उसने सबसे ज़्यादा पैसा है वो दिया है। वहीं ब्राज़ील की बात करें, Brazil is the largest country in the Latin America and it is one of the biggest contribution of man power and financial aid to UN. तो इन सब कारणों से ही ये जो सब देश है वो यूनाइटेड नेशंस जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसको रिफॉर्म्स है वो चाहते हैं।
तो ये सब अलग अलग कारण है, उसी से ही सब सब जो अलग अलग जो देश है, वो अपने अपने कुछ नेशनल इंटरेस्ट है और साथ ही साथ काफ़ी ऐसे जो देश है, वो चाहते हैं कि यूएनएससी है वो डेमोक्रेटिकली काम करे और उसमें ट्रांसपेरेंसी है वो ज़्यादा है। तो जिससे क्या होगा कि जो सीरिया के अभी जो सिविल वॉर जैसी परिस्थिति है उसको भी टाला जा सके और साथ ही साथ जो यूएनएससी का जो प्राइमरी गोल ये है कि तृतीय विश्व युद्ध जैसी परिस्थिति दोबारा ना आए। लेकिन जब जब बड़े बड़े जो देश है, जो ताकतवर देश है वहाँ पर, for एग्जांपल रशिया है, वो भी काफ़ी ताकतवर देश है, वहाँ पर जो डिक्टेटरशिप जैसी ही गवर्नमेंट है वो चल रही है। वही जो अमेरिका है वो भी अपने काफ़ी देशों में अपने कुछ जो मसले हैं उसमें उलझा रहता है, तो इसका यूएनएससी का इस्तेमाल एक प्लेटफॉर्म की तरह कर रहा है। वही जो चाइना है वो भी भारत के खिलाफ कर काफ़ी सालों से कर रहा है। वहीं जो यूके और जो जर्म जो फ्रांस है वो भी अपने अपने नेशनल इंटरेस्ट है, वो वेस्ट एशिया में हो या यूरोप में अपने अपने नेशनल इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सब देशों का यही कहना है कि यूनाइटेड नेशंस की जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें रिफॉर्म्स होना चाहिए और इसी से ही ट्रांसपेरेंसी और डेमोक्रेटिक वैल्यू है उसमें बढ़ोतरी होगी। तो ये था मेरा पूरा का पूरा video lecture United Nation Security Council और उनकी जो रिफॉर्म्स है उसके ऊपर। तो आशा करता हूँ कि आपको ये पूरा का पूरा जो वीडियो लेक्चर है वो अच्छा लगा होगा।